इस्टोक मार्केट का बेताज बातसा जिसको स्टोक मार्केट में इन्वेस्ट करना है भारतीय सेर बाजार में जिसको इन्वेस्ट करना चाहे FII हो या डियाई हो या रिटेलर हो इन्ट्राडेटेक मुंबई MBA BKC की सौफ्ट्यूर पर आए दोस्तों अगर आपको पैसे छापने की मसीन रखना है तो रख लिजे टाटा मोटर लिमिटेड जी हाँ आटो मोबाईल सेक्टर का हीरा टाटा मोटर 500 के पार जाने के लिए तैयार है जिसकी किस्मत में होगा आज ये खरदारी करकर रखेगा और 2023 से लेकर 2025 तक लगतार खरीते रहो और ये नहीं पूछो कि क्यों कैसे आप बोल रहें सर ये मत कहना कि सर आपने बताया नहीं 27 दिसंबर 2022 टाटा मोटर हमारी बेक्तिगत इन्वेस्टमेंट इसमें एक लाग सेर आज खरदारी करने जा रहे हैं जो आपको मैं सेर कर रहा हूँ दोश्तों ये वीडियो के मादे हम से सेर कर रहे हैं टाटा मोटर्स एक लाग की खरदारी इंट्राडेटेक मुंबई एम्बी ए बीके सिंग कर सकते हैं कभी भी और आज से लेकर जब तक कि ये एक हजार नहीं चला जाता तब तक मेरी खरदारी सुरूर रही दी अगर पहली बार आए इंट्राडेटेक मुंबई एम्बी ए बीके सिंग की चैनल पर तो आप ज़रूर जान दीजिए ये सेर आपको एक हजार सेर जिसके पास भी रहेगा आने वाले दस साल में कम से कम पचास करोड का घर पांच करोड का कार और पांच लाग का बुलेट इंफिल्ट इंडिया लिमिटेड जो आपको आइसर मोटर का ये स्टोग जो है इंफिल्ट बुलेट वो भी पांच लाग का खरी सकते हैं तो जिसको पचास करोड का बंगला पांच करोड का कार और पांच लाग का बुलेट खरीदना है तो टाटा मोटर्स में इंवेस्टमेंट अगर करना चाहते हैं तो करके देखिए क्योंकि ये आटो मोबाईल सेक्टर का बेताज बादसा निफ्टी फिप्टी का ये स्टोक अब आपको बता दिया है क्योंकि डिफेंस सेक्टर में भी इसका बहुत बड़ा जोगदान है और एयर बस जो एम्बूलेंस सणकों पे चलती है उसके बाद इस कंपनी को मिला भ्यांकर बहुत जबज़श्ट दिल्ली और मुंबई में बसों का अंबाल टाटा मोटर्स को और उसके बाद एयर बस जो कैजुएल्टी किसी तरह का होता है तो 75 एयर बस बनाने में भी इस कंपनी का बहुत बड़ा जोगदान है इसके साथ सहयोगी है टाटा मोटर्स के सहयोगी कंपनी भारत डाइनेमिक लिमिटेड और भारत एलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड ये तीन स्टोक का पोर्टफोलियो बना लो 2025 तक और बन जाओ स्टोक मार्केट में सबसे धानी बैकती है और स्टोक मार्केट ऐसे ही स्टोक को ढूंटता है ऐसे ही इन्वेस्टर को ढूंटता है अगर आपके पास पैसा है और सोच रहें कि इन्वेस्टमेंट कहा करें तो लगा दीजे टाटा मोटर्स में और सोजाए दो साल दोस्तों जाए हिंजे भारत मंदी मातर।